गूड मॉर्निंग बच्चो गूड मॉर्निंग मैं आज हमारे क्लास कच्छा दो के बच्चे हैं कह रहे हैं मैडम जी हम निपूर हो गए हैं हमको कहानी पढ़ना आता है तो आज हम ये चेक करते हैं कि ये लोग कहानी को पढ़ लेते हैं कि नई हमारे कच्छा 2 के बच्चे निपूर हो गए हैं कि नहीं चलिए आए देखते हैं चलो ये हमारे कच्छा 2 का बच्चा है अंस चलो बेटा कहानी पढ़ो निपूर बनेंगे हम कहानी नमबर 4 है कच्छा 2 की चलो बेटा सुरू करो बरफात का माफन था गली के बच्चे मोना के घर खेल रहे थे तभी बरफात फुरू हो गई बच्चों ने खेलना बंद कर दिया और बच्चे बाहर आकर बरफात के पानी में खेलने लगे फोनू का कुत्ता भी उनके फात बरफात के पानी में खेलने लगा बहुत बढ़िया यह हमारा कच्छा दो का बच्चा है निपुड है बहुत अच्छी कहानी पढ़ रहा है यह हमारा कच्छा दो का बच्चा है अनुराग जो है यह कहानी नंबर दो पढ़ेंगे कहा रहा है हम भी निपुड है निपुड बनेंगे देखते हैं यह पढ़ पा जाती थी इसलिए निकु बहुत परिजान रहती थी चीकु खाना खाकर बहुत मोटी हो गई कि उससे चला भी नहीं जाता था बहुत बढ़िया देखो इन्होंने भी कहानी को बहुत अच्छे से पढ़ा है यह भी हमारा निपुड बच्छा है कच्छा दो का अब आ गई हैं जो है सेजल सेजल कह रही है हम भी निपुड हैं तो यह कहानी नमबर तीन पढ़ेंगी कच्छा दो की चलो बेटा शुरू करो कच्छा दो की बच्ची है इनोंने भी बहुत अच्छा पढ़ा है ठीक है ये हमारा जो है कच्छा दो का बच्चा है करूर राज ये भी कह रहा है कि हम कहानी को बहुत अच्छे से पढ़ लेंगे मैडम जी हम नीपूर हो गए है तो ये जो है कहानी को अब पढ़ेंगे देखते हैं ये पढ़ पाते हैं की नहीं चलो बेटा सुरू करो अनुराग अपने बाबा के साथ दसहरे में का मेला देखने गया मेले में बहुत सारी खिलोनों की दुकाने थी मेले में राम लीला भी हो रही थी अनुराग ने राम लीला देखने के लिए अपने बाबा से कहा बाबा ने अनुराग को अपने कंधे पर बिठा कर राम लीला दिखाई यह देखे हमारा बच्चा है कक्षा दो का इनों ने भी बहुत अच्छे से कहानी पढ़ ली है तो हमारे सारे बच्चे जो है कच्छा चार दो के जो है अभी तक ये चार बच्चों ने कहानी पढ़ी है चारों बच्चों ने बहुत अच्छे से कहानी को पढ़ा है निपूर कहानी है हमारी कक्षा दो की बहुत बढ़ियां ये हमारे बच्चे हैं बहुत अच्छा सब लोग एक बार ताली बजा दे सारे बच्चे